नमस्कार, AKM electrical HVAC में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग मीटर के बारे में जानेंगे। तो ये हमारा clampmeter है, ठीक है ना। clampmeter, इसको डिजिटल मीटर बोला जाता है। डिजिटल मीटर एक होता है एनालॉग मीटर। तो एनालॉग मीटर में सुई रहता है, आ, जो वैल्यू आप निकालते हैं उसको सुई से मेजर करते हैं। सुई में ऐसे घूमता है सीधा इधर उधर तो अपना मेजर होता है, ठीक है। ये हमारा डिजिटल मीटर है जो आपके डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है। एकदम एक्यूरेट जितना मेजर कीजिएगा जो रहेगा उतना ही ये बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर में सबसे पहले हमारा ampere है, ध्यान में रखिएगा क्या क्या होता है ampere. ये हमारा ऊपर में AC Voltage, ठीक है ना, AC Voltage, AC Voltage थोड़ा उछल के चलता है, इसका सिंबल ऐसे दिया जाता है, ठीक है। डीसी Voltage हमारा सीधा चलता है, यानी कि डीसी, इस पर डीसी check किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर continuty, ठीक है, यहाँ पर ओम, ठीक है। ये जो है हमारा एक्सटर्नल यूनिट, ठीक है ना, एक्स्ट्रा के लिए कि जिसमें मोटर वगैरह check किया जाता है, ठीक है। जैसे किलो ओम हो गया, गीगा ओम हो गया, मेगा ओम हो गया, तो इसमें ये check करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, आपको Voltage check करके बताते हैं कि पहले Voltage check करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास लोड अभी नहीं है कि ampere check करें, तो ampere के लिए देखिए ये इसको ऐसे लगा देंगे इस पर, ठीक है ना, ऐसे घुमा देंगे। पहले मीटर को पहले सब में ऑफ करें, ठीक है, ऑफ हो गया, तो ये मीटर हमारा ऑफ हो गया। ऑफ के बाद से इसको ऑन करते हैं, ठीक है। तो ampere check करने के लिए ये क्लैंप है, ठीक है। एक एक वायर को ऐसे करके फंसाएंगे, ये जैसे वायर हो गया इसको ऐसे फंसाते हैं तो ampere आपको यहाँ पर शो करेगा, ठीक है ना, ampere, ठीक है। ध्यान में रखिए कोई भी वायर हो ऐसे अगर फंसा देंगे तो उसमें ampere आपका शो ऑफ करेगा, ठीक है। यहाँ पर लोड नहीं है इसलिए शो ऑफ नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अब हम आपको Voltage check करके बताते हैं कि ये Voltage पर लगा दिए ac Voltage, ठीक है ना। तो ac Voltage check करेंगे, तो ac Voltage check कैसे करते हैं ये हम आपको बताते हैं, ठीक है। AC Voltage check करेंगे तो ac Voltage check करने के लिए ये आपका दो वायर है, ये वायर, ठीक है, जो ये मीटर में है, ये मीटर से ऐसे होके हम आपको दिखाते हैं, ये वाला मीटर में है, ठीक है। यही जो है आपको अच्छे तरीके से यहाँ पर दिखा रहे हैं, ठीक है ना। इसमें नॉब होता है लेकिन नॉब हमारा टूट गया है, ठीक है। लेकिन अब आपको दिखा देते हैं कि कैसे आपका Voltage check होगा, ठीक है। अब Voltage कितना है ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो Voltage check करना है तो यानी कि एक इसमें और एक इसमें, कोई किसी एक में लगाइएगा तो आपको Voltage शो ऑफ करेगा, ठीक है, कि कितना Voltage है ये आपको शो करेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए, देखिए देख रहे हैं दो सौ इक्कीस, दो सौ बाईस, हमारा Voltage दो सौ बाईस है, ठीक है। तो ऐसे आप Voltage check करेंगे, ठीक है। ये ac Voltage है। और डीसी Voltage के लिए भी सेम ऐसे ही लगाया जाता है, ठीक है। डीसी Voltage कैसे check किया जाता है, सेम ऐसे ही, ठीक है।
तो डीसी Voltage के लिए, डीसी Voltage के लिए आप क्या करेंगे, डीसी Voltage के लिए ये वाला डीसी पर लेके आएंगे, ठीक है ना। अब बैटरी के एक साइड जो आपका वायर है जो बोर्ड में आता है तो बोर्ड में चेक कीजिए, चाहे उसका जो दोनों टर्मिनल होता है उस टर्मिनल में चेक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद से आते हैं आप continuty पे, ठीक है, continuty पे। तो continuty पे चेक करने के लिए इस ये दोनों वायर है आपका जो मीटर से ये आ रहा है, इसको एक में टच करेंगे, देखिए यानी कि अगर अलार्म बजता है तो आपका सही है। जैसे मान के चलिए कि एक हम ये वायर ले रहे हैं, ठीक है ना, ये वायर एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्स्ट्रा वायर, तो एक वायर के इस पर और एक वायर पर इस पर, ठीक है, ठीक है। तो ऐसे में जो है आपका जो है ये देखिए, ठीक है, ये आपका continuty check होता है, ठीक है। तो मान के चलिए अगर वायर ये खराब रहता तो अलार्म नहीं देता, ठीक है। तो अब जो है हम क्या करेंगे कि ये जो है हमारा कॉन्टेक्टर है, ओवरलोड रिले है, ध्यान में रखिएगा, ये हमारा कॉन्टेक्टर है, ये ओवरलोड रिले, दोनों एक में लगा हुआ है, एक में ही सेट है, ठीक है। इस पर कई वीडियो हम बनाए हुए हैं लेकिन एक में ही सेट हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कॉन्टेक्टर में हमेशा चाहे ओवरलोड रिले में, सबसे पहले हम ओवरलोड रिले पर चलते हैं, ठीक है। तो ओवरलोड, तो सबसे पहले ओवरलोड रिले पर चलते हैं। तो ओवरलोड रिले में यहाँ पर 95 और 96 एनसी होता है। एनसी यानी कि नॉर्मल क्लोज, यानी कि दोनों आपस में टच हुआ रहेगा, ठीक है ना। तो इसको अगर चेक करते हैं तो कैसे चेक करते हैं इसका, जैसे अब नीचे जो ये दोनों टर्म यहाँ पर टर्मिनल है आपका, यानी कि स्क्रू है, नट लगा हुआ है, तो उसको साइड में अपना वायर फंसाते हैं तो इधर से और इधर से फंसा देंगे। देखिए कैसे आपका वैल्यू देगा, देख रहे हैं, देख रहे हैं, ठीक है। अगर ऊपर से आप देखते हैं तो ऊपर से भी आप इसको टच कर सकते हैं, ऊपर से भी देख रहे हैं आपका वैल्यू मीटर में देखिए, ठीक है, देख रहे हैं 1.7, 1.4 ऐसे वैल्यू दे रहा है आपका, ठीक है। तो ऐसे मान के चलिए कि कॉन्टेक्टर आपका जो है ये लिखा हुआ नहीं दिख रहा है, तो आप अपने इस मीटर से चेक करके ये पता कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कॉन्टेक्टर में आइए, तो कॉन्टेक्टर में यहाँ पर 21 और 22 यानी कि 21 22 और यहाँ पर 13 और 14, तो 13 और 14 दोनों क्या होता है, एनओ होता है, ठीक है, लिखा भी रहता है। अगर मिटक गया अच्छा से, अगर नहीं दिख रहा है तो आप मीटर से ही चेक करेंगे इसको, ऐसे अंदाज से आपको ये काम नहीं करना है, ठीक है, अच्छा से, ठीक है। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पर एनओ चेक करते हैं तो एनओ में नॉर्मल ओपन रहता है तो इसको बीप नहीं करेगा, ठीक है, अलार्म आपका नहीं बजेगा, नहीं बज रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही आप एनसी में चेक करते हैं, एनसी में, ठीक है, तो अलार्म बजना शुरू हो गया है, यानी कि ये एनसी है, ठीक है। और जिसमें नहीं बजेगा वो एनओ है, ठीक है, ये नहीं बज रहा है और ये यहाँ पर बज रहा है, ठीक है।
ठीक है। उसके बाद से क्या करते हैं, कॉन्टेक्टर का कॉइल भी चेक करते हैं, कॉन्टेक्टर का कॉइल भी चेक करते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे ये कॉइल चेक करते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर ए वन और ए टू, यहाँ पर ए वन पर यहाँ पर क्या होता है, ए वन पर फेस और ए टू पर न्यूट्रल, ऐसे दिया जाता है। तो इसको जो है कॉन्टेक्टर का कॉइल भी चेक करते हैं। कॉन्टेक्टर का कॉइल चेक करने के बाद से अगर मोटर में आते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि continuty सिर्फ इसी का चेक करते हैं। अगर मोटर में आते हैं तो मोटर में यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं, ऐसे जनरल आपको बता रहा है, ठीक है। यहाँ पर ओवरलोड रिले में आपको, ओवरलोड रिले में आपको जनरल बता रहा है, ठीक है। तो ओवरलोड रिले में आपको ऐसे बता रहा है ना, ठीक है, जनरल में। तो मोटर में क्या होता है कि अगर मोटर में आप देखते हैं तो मोटर में या तो किलो में बताएगा, ठीक है, तो समझिए कि मोटर ख़राब है। इसको ऐसे टच करते हैं मोटर के वाइंडिंग में तो किलो वाट, किलो ओम में बताएगा, तो समझिए कि मोटर ख़राब है। अगर गीगा ओम में यहाँ पर बताता है, यहाँ पर वैल्यू देगा इस पर, यहाँ पर, ठीक है, तो समझिए कि बेस्ट है। अगर मेगा ओम में देता है तो ठीक है, ठीक है। तो इसके लिए जो है ऐसे यूज किया जाता है, ठीक है। तो मीटर अगर किसी प्रकार का, किसी प्रकार का कोई दिक्कत है आप में, ठीक है, तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना जो है सजेशन दे सकते हैं। और जो भी फ्रेंड्स नए देख रहे हैं, interview की तैयारी कर रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और किसी प्रकार का क्वेश्चन है तो क्वेश्चन भी करें। Thank you for watching my video.